हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का Online study zone में। तो जैसा कि मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था कि हम लोग एक एमसीक्यू स्टार्ट करेंगे 50 क्वेश्चंस के साथ, जो इसमें आपको मिक्स क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो आज से ये आपका स्टार्ट हो रहा है, जो कि इसका जो कि कह सकते हैं सेट नंबर वन रहेगा, practice set mini mock test कहेंगे सेट नंबर वन, ठीक है। तो इस वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहिए और बताइए कि आप 50 में से कितना स्कोर कर पाते हैं, ठीक है, ताकि हमें पता चले कि लेवल को क्या करना है, क्या रखना है। और हमने ये जो क्वेश्चंस रखा है प्रीवियस पेपर के अकॉर्डिंग ही रखा है, तो आप लोग हमारे साथ बने रहिए एंड तक। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए पहला प्रश्न क्या कह रहा है, निम्नलिखित राजाओं में से मगध साम्राज्य पर किसका शासन नहीं था? मगध साम्राज्य पर किसका शासन नहीं था? तो मगध पे बिंबिसार भी था, अजातशत्रु, महापद्मनंद भी था, लेकिन प्रभाकर वर्धन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, क्योंकि प्रभाकर वर्धन जो क्या है वो पुष्यभूति वंश का था और ये थानेश्वर पर थानेश्वर के राजा थे, तो यहाँ पे डी को टिक करेंगे, ऑप्शन डी हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन की विश्व की सर्वाधिक खारे जो जल की झील है, जिसको वान झील के नाम से जानते हैं, ये किस देश में स्थित है? वान झील किस देश में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तुर्की है। जो नया नाम इसका हो गया तुर्की का नया नाम तुर्की है, ठीक है। तुर्की की राजधानी क्या होती है? तुर्की की राजधानी है अंकारा, राइट। निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ जो कि ऋग्वेद से संबंधित है? बताइए कि कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ जो है वो ऋग्वेद से संबंधित है। तो सही आंसर ऑप्शन ए, ऐतरेय जो ब्राह्मण है, ऐतरेय जो ब्राह्मण है ये आपका ऋग्वेद से संबंधित है, इसे याद रखिएगा। ऋग्वेद की कह सकते हैं एक प्रकार की शाखा है, तो ऑप्शन ए होगा। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित विजयनगर सम्राट ने अपनी सैन्य क्षमता बढ़ाने के लिए श्रेष्ठ मुस्लिम तीरंदाजों को अपनी सेना में शामिल किया था। बताइए कि वो कौन थे? विजयनगर सम्राट की सेना कौन थे, आपको बताना है। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option B Krishna Krishna sorry यार, हाँ देवराय द्वितीय, ठीक है, देवराय द्वितीय यहाँ पे करेक्ट होगा ऑप्शन बी। देवराय द्वितीय संबंधित कुछ कुछ पॉइंट्स है जैसे आपको जानना है। पहला पॉइंट ये ध्यान रखिए, देवराय द्वितीय को हम लोग इमाडी देवराय के नाम से जानते हैं और इसे जग बेटकर के नाम से जाना जाता है। जग बेटकर, जग बेटकर का मतलब भी पूछा जा सकता है। जग बेटकर का मतलब होता है हाँ, जो कि हाथियों का शिकारी, ठीक है, हाथियों का शिकारी करने वाला जग बेटकर। और ये किस वंश के शासक थे? तो ये संगम वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था, ये याद रखेंगे। इसके समय में एक फारसी जो कि राजदूत आया हुआ था भारत में इनके समय में, जिसका नाम क्या था? अब्दुल रजाक, ठीक है, अब्दुल रजाक। और अपने नाम सुना होगा श्रीनाथ का, ठीक है, श्रीनाथ। तो श्रीनाथ जो थे वो तेलुगु कवि के प्रसिद्ध थे, प्रसिद्ध थे। तो इन्हीं के दरबार में रहते थे देवराय द्वितीय के दरबार में। इनकी एक नाटक थी जिसको हम लोग जानते हैं महानाटक सुधानिधि के नाम से, संस्कृत ग्रंथ था महानाटक सुधानिधि। तो ये भी याद रहेगा, पूछा जा सकता है कि सुधानिधि को किसने लिखा था, तो सुधानिधि महा ये था देवराय द्वितीय, राइट। तो इतनी सारी जानकारी आपको याद रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप से होकर के कर्क रेखा, विषुवत रेखा और मकर रेखा तीनों रेखाएं जो कि गुजरती हैं? तो एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिसको अफ्रीका के नाम से जानते हैं, अफ्रीका महाद्वीप, जिसे तीनों रेखाएं होकर के गुजरती है। और भारत से कौन गुजरता है? भारत से सिर्फ और सिर्फ कर्क रेखा गुजरता है, जो कि आठ राज्यों से होकर के गुजरता है। हाँ तो फ्रेंड्स, सब आप सभी लोगों के लिए एक छोटा सा जानकारी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। बिहार सचिवालय का जो कोर्स है हमारे एप्लीकेशंस पे, उस पर काफ़ी अच्छे डिस्काउंट है और इसकी कोर्स की प्राइस बहुत जल्द बढ़ने वाली है। पाँच अक्टूबर तक आपके पास ऑफर है, तो पाँच अक्टूबर तक अगर आप कोर्स ज्वाइन कर लेते हैं तो काफ़ी कम कीमत पर, यानी कि सिर्फ और सिर्फ एक सौ निन्यानवे में पूरी कोर्स आपको मिल जाएगी, जिसमें सारी चीज़ें आपको इसी में दिया गया, ठीक है। टॉपिक नोट्स है, सब्जेक्ट टेस्ट है, मैथ्स वीडियो, मैथ्स और रीजनिंग की वीडियो इसमें है, साइंस स्पेशल नोट्स और क्यूजेस प्रोवाइड कराया जा रहा है, यानी कंप्लीट स्टडी मटेरियल आपको इसमें मिल जाएगा। दो महीने आपके पास है, दो महीने अच्छे तरीके से आप प्रिपरेशन कर सकते हैं इस कोर्स के थ्रू। तो अगर आपको ज्वाइन करना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, जल्दी से जाइए, एप्लीकेशंस को डाउनलोड करिए और लॉगिन करके स्टोर सेक्शन में जा करके Bihar SSC third CGL study material करके कोर्स होगा, आप उसको एक सौ निन्यानवे में ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। ब्रिटिश के साथ बेसिन की संधि निम्नलिखित पेशवाओं में से किसने की थी? बेसिन की संधि जो है निम्नलिखित पेशवाओं में से किसने की थी? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन डी, बाजीराव द्वितीय। बाजीराव द्वितीय ने बेसिन की संधि अंग्रेजों के साथ कब की थी? तो इकतीस दिसंबर, ये डेट याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, इकतीस, इकतीस दिसंबर अठारह सौ दो, इकतीस दिसंबर अठारह सौ दो, ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्लियर। आगे देखिए, कौन सा यूनेस्को विश्व धरोहर जो मंदिर है उसका वास्तुशिल्प जमीन पर कोई छाया नहीं छोड़ता, यानी कि परछाई इसकी नहीं बनती है। राइट आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन डी, बृहदेश्वर मंदिर। बृहदेश्वर मंदिर से संबंधित कुछ पॉइंट्स ध्यान रखिएगा, जैसे इसको हम लोग राजराजेश्वर मंदिर के नाम से भी जानते हैं। तमिलनाडु के तंजौर जिले में ये स्थित है और ये किस देवता को समर्पित है? तो ये भगवान शिव को समर्पित है, ठीक है। एक तरह से कह सकते हैं कि हिंदू मंदिर है। और इसकी शैली की बात करें तो ये आपका एक द्रविड़ शैली है, ठीक है, द्रविड़ शैली है, इसे याद रखिएगा। इसके जो निर्माण करता है राजराज प्रथम ने इसको निर्माण कराया था, तो ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सन सिटी अवस्थित है, सन सिटी अवस्थित है कहाँ पर? तो ऑप्शन हो जाएगा डी, दक्षिण अफ्रीका में। दक्षिण अफ्रीका में सन सिटी अवस्थित है। इतावली जो यात्री था, यानी कि इटली का यात्री था निकोलो दो कॉन्टी ने किस विजयनगर सम्राट के शासनकाल में विजयनगर की यात्रा की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया है निकोलो दो कॉन्टी। तो इसका संबंध हो जाएगा किसके समय में? ऑप्शन ए को टिक करेंगे, ठीक है। निकोलो दो कॉन्टी जो था वो देवराय प्रथम के समय में आया हुआ था, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चलिए यहाँ पे दो पॉइंट से दोनों को पढ़िए और गेस करिए कि सही कथन कौन सा है, कौन सा कथन सही है।
तो पहला पॉइंट है कि कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के बीच जो लखनऊ समझौता हुआ था ये आपका 1916 में हुआ था, ना कि 1918 में। तो ये पहला पॉइंट तो आपका गलत हो गया, 1916 होना चाहिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ करने के समय भारत के गवर्नर जो जनरल थे वो लॉर्ड इरविन थे, ये बिल्कुल सही है, लॉर्ड इरविन, राइट। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि करेक्ट होगा केवल और केवल दो, केवल और केवल दो सही है, तो ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। अब आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन ये है, कमेंट जल्दी करके बताइए कि 1916 का जो लखनऊ समझौता हुआ, लखनऊ सम्मेलन हुआ था कांग्रेस के, तो इसके अध्यक्ष कौन थे, यानी कि इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे लखनऊ सम्मेलन के। तो जल्दी से कमेंट करके आपको बताना है। फिलहाल अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट वन है कि पुस्तक the story of the integration of the Indian states किसने लिखी है? The story of the integration of the Indian states पुस्तक किसने लिखी है? फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आए और क्वेश्चंस आपको अच्छे लग रहे हैं, कंटेंट आपको अच्छा लग रहा है, तो प्लीज़ इस वीडियो को Like करिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ Share करिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि आपको रोज़ाना इस तरह की वीडियो मिलती रहे, कोई भी वीडियो आप मिस ना कर पाओ। और आखिरी दो महीने का लगभग देख सकते हैं, दो महीने बचा हुआ है, तो दो महीने अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करिए। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा VP Menon, VP Menon option हम डी को टिक करेंगे। इस पुस्तक का right answer option D VP Menon. किस देश की यात्री मुल्ला बहबहानी ने पटना को जो कि जैतुल हिंद यानी कि भारत का स्वर्ग कहा है? मुल्ला बहबहानी जो है वो कहाँ के यात्री थे, किस देश के यात्री थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि वो ईरान का यात्री था। ठीक है, ईरान का यात्री था, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। लुजोन द्वीप संबंधित है, लुजोन द्वीप संबंधित है, तो ध्यान रखेंगे लुजोन द्वीप का संबंध हो जाता है ऑप्शन बी फिलीपींस के साथ, Philippines option B correct answer है। निम्नलिखित में से कौन सा जो कौन सी प्रथा है वो संगम काल में प्रचलित है? कौन सी प्रथा संगम काल में प्रचलित है? संगम काल में प्रचलित थी कौन सी प्रथा? तो यहाँ पे देखिए ध्यान दीजिएगा, दास प्रथा भी था, सती प्रथा भी था, और यहाँ पे हम क्या सॉरी सती प्रथा इसके अंतर्गत नहीं आता था, दास प्रथा, विवाह कर्मकांड और वेश्यावृत्ति, ये तीन चीज इसके अंतर्गत था। तो एक तीन चार यहाँ पे करेक्ट है, एक तीन चार ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्न में से किसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान साहिब साहेब ई आलम बहादुर, साहेब ई आलम बहादुर का खिताब मिला था? किसे मिला था? तो यहाँ पे करेक्ट होगा ऑप्शन ए यानी कि बख्त खान। ठीक है, बख्त खान ऑप्शन ए को टिक करेंगे। अठारह सौ सत्तावन में दिल्ली से जो क्रांति हुई थी उसमें ये सैन्य नेतृत्व इन्होंने किया था बख्त खान। अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग कौन सा है? अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग कौन सा है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा correct answer, Puerto Rico trench, Puerto Rico trench यहाँ पे करेक्ट होगा। और उत्तरी अटलांटिक महासागर जो है, उत्तरी अटलांटिक महासागर में सरगासो, आपने जस्ट अभी क्वेश्चन देखा था, बीपीएससी में पूछा गया था, तो इसे याद रखिएगा। ठीक है, अटलांटिक महासागर में ही यानी उत्तरी अटलांटिक महासागर में पड़ता है सरगासो। चलिए ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट है। अगला प्रश्न है, जो मेरियाना ट्रेंच आप देख रहे थे, मेरियाना ट्रेंच वो प्रशांत महासागर की सबसे गहरा जो कि गहरी बिंदु है।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरी सम्मेलन जो कि उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ था, सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। तो ये त्रिपुरी जो पड़ता है वो कहाँ पर पड़ता है? त्रिपुरी जो है वो कहाँ पर पड़ता है? Right answer will be option C, Jabalpur. Tripuri Jabalpur में स्थित है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि यूरोपियन तुर्की जो एशियाई तुर्की से पृथक करने वाला सागर कौन सा है? यूरोपियन तुर्की को एशियाई तुर्की से पृथक करने वाला सागर कौन सा है? इस सागर को हम लोग जानते हैं मारमरा सागर, मरमरा सागर या फिर मरमोरा सागर के नाम से जानते हैं, ऑप्शन बी। संविधान का कौन सा अनुच्छेद उद्योगों के प्रबंध में मजदूरों की भागीदारी से संबंधित है? ये बहुत अच्छा सवाल है, बताइए। संविधान का कौन सा अनुच्छेद उद्योगों के प्रबंधन में मजदूरों की भागीदारी से संबंधित है? राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अनुच्छेद 43 का फर्स्ट, 43 का ए, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। और 44 किससे संबंधित है? 44 समान सिविल संहिता से संबंधित है। भारत में क्षेत्रीय परिषदों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो क्षेत्रीय परिषद के संबंध में कौन सा कथन सही है बताइए। देखिए क्षेत्रीय परिषद का जो गठन होता है वो राष्ट्रपति करते हैं और इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो गृह मंत्री बनाए जाते हैं, गृह मंत्री होते हैं, मुख्यतः गृह मंत्री होते हैं। और ये एक प्रकार का वैधानिक निकाय है, तो ये पहला तो सही है, वैधानिक निकाय है। प्रत्येक राज्य के मुख्यमंत्री रोटेशन द्वारा क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष, ये गलत है कि क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष मुख्यमंत्री नहीं होते हैं, मैंने आपको बताया कि केंद्रीय गृह मंत्री होते हैं। तो पहला गलत है, पहला सही है, दूसरा गलत है, तो सिर्फ और सिर्फ हमें सही बताना था, तो ऑप्शन ए को टिक करेंगे, केवल एक। अगला सवाल क्या है? लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? लोक सेवा आयोग के कार्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? अच्छा, अगर हम बात करें कि लोक सेवा जो आयोग यानी कि इसमें अगर हम बात करें कि संघ लोक सेवा आयोग, ठीक है, यूपीएससी की बात करें तो यूपीएससी के अध्यक्ष कौन बनाएंगे? यूपीएससी के वर्तमान में जो अध्यक्ष है मनोज सोनी, ठीक है, मनोज सोनी, किसका स्थान इन्होंने ग्रहण किया था? तो प्रदीप कुमार जोशी का स्थान इन्होंने ग्रहण किया था, ये ध्यान रखिएगा, मनोज सोनी, राइट। तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा। तो यहाँ पे अगर हम कार्यों के उल्लेख की बात करें तो अनुच्छेद 320, अनुच्छेद 320 करेक्ट होगा। संविधान के अनुच्छेद 124 में क्या वर्णन किया गया? संविधान के अनुच्छेद 124 में क्या वर्णन है? तो 124 जो होता है वो सर्वोच्च न्यायालय के गठन का वर्णन है, सर्वोच्च न्यायालय के गठन, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला सवाल, रंजीत सब वन और बहादुर सब वन क्या है? बताइए, रंजीत सब वन और बहादुर सब वन क्या है? तो इनका संबंध हो जाता है धान की दो नई किस्म होती है, ठीक है, धान की दो नई किस्म है, तो ऑप्शन सी होगा। जफना प्रायद्वीप तथा श्रीलंका की मुख्य भूमि को जोड़ने वाला पास कौन सा है? यानी कि जो दर्रा कौन सा है? जफना प्रायद्वीप और श्रीलंका की मुख्य भूमि को जोड़ने वाला जो पास है इसको हम लोग एलिफेंटा पास के नाम से जानते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा, Elephanta pass, option B. Next one क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा देश कैस्पियन सागर से अपनी सीमा को सा, साझा नहीं करते, यानी सीमा नहीं बनाता? कैस्पियन सागर के साथ सबसे पहले ध्यान रखिएगा कि टोटल पाँच देश अपनी सीमा को साझा करते हैं। इसके संबंध में एक ट्रिक जो है जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिया है, दिया गया, आप वहाँ पे चेक कर लीजिएगा। और देखिए पांच जो देश हैं उनके नाम आप याद रख लीजिएगा ट्रिक के माध्यम से। ईरा आज तुरुक यानी कि ईरान होता है इसके अंतर्गत, अजरबैजान होता है, तुर्क, तुर्कमेनिस्तान होता है, कजाकिस्तान होता है, रूस होता है, लेकिन यहाँ पे इराक के बारे में कोई जिक्र नहीं होता इसके अंतर्गत। कैस्पियन सागर पांच देशों के साथ साझा करता है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इराक इसके अंतर्गत नहीं आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन क्या है? नेक्स्ट वन है कि मुरलेन नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? मुरलेन नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो देखिए मुरलेन, लेन याद रखिए, लेन मतलब लाइन याद रख लीजिए। लाइन जो है राम जी के दर्शन करने के लिए लाइन में लगना पड़ेगा, तो राम यहाँ पे मिजोरम, मिजोरम लेन, ठीक है, Murlen national park Mizoram, option B हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला है कि उरी जल विद्युत पावर प्लांट निम्नलिखित में से किस नदी पर बनाया गया? उरी जल विद्युत पावर प्लांट जो है किस नदी पर बनाया गया है? तो ऑप्शन बी को टिक करेंगे, झेलम नदी पर। जम्मू एंड कश्मीर में ये स्थित है, तो इसे याद रखिएगा, झेलम नदी पर बनाया गया। नेक्स्ट वन है कि सूची वन को सूची दो के साथ मैच करना है। तो देखिए एक तरफ मिट्टी है, दूसरी तरफ उसके संबंधित जो खाद्य फसल है, खाद्यान्न फसल है, उसके साथ संबंध मैच करना है। तो जलोढ़ मिट्टी जो है संबंधित होता है किससे? चावल के साथ। तो फर्स्ट का दो के साथ मैच होना चाहिए, तो फर्स्ट का दो यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो इन्हीं दोनों में से कोई आंसर होगा। उसके बाद देखते हैं काली मिट्टी कपास के लिए सबसे इंपॉर्टेंट, तो बी का फर्स्ट, तो बी का फर्स्ट यहाँ पे मिल रहा है जो कि यहाँ पे नहीं है, तो ये आपका कट गया ऑप्शन, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या है कि हिंडनबर्ग जो लाइन है, हिंडनबर्ग जो रेखा है वो किसके बीच सीमा का निर्धारण करती है? तो हिंडनबर्ग रेखा जर्मनी और पोलैंड। याद हमने कैसे किया था इसको? हिंदी जपो के नाम से। हिंडनबर्ग को हिंदी याद रख लीजिए और जपो का मतलब जर्मनी और पोलैंड, जपो, हिंदी जपो, ऑप्शन सी। अगला सवाल क्या है कि निम्न झीलों में से कौन असम में स्थित है? असम में बताइए कौन स्थित है? तो असम में यहाँ पे कौन पड़ता है? तो चपनाला लेक असम में भी स्थित है, हफलांग लेक ये भी असम है, लेकिन कोलेरू तो आपको पता है कि साउथ में पड़ता है। तो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड करेक्ट होगा, ऑप्शन सी, यानी कि फर्स्ट और सेकंड केवल एक और दो। नेक्स्ट वन है कि सातवीं अनुसूची में दिया गया आर्थिक योजना किस सूची के अंतर्गत आता है? अभी जस्ट हाल ही में आपने इसके बारे में पढ़ा था, मैंने ट्रिक के माध्यम से आपसे बताया था कि आर्थिक नियोजन, परिवार नियोजन, ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं? तो ये समवर्ती सूची के अंतर्गत, यानी सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, समवर्ती सूची के अंतर्गत। यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो वोल्गा नदी यूरोप की सबसे लंबी नदी है, ऑप्शन डी होगा। हाल ही में किसने ओरल कैंसर बीमारी का पता लगाने के लिए पोर्टेबल डिवाइस विकसित किया? एक पोर्टेबल डिवाइस को विकसित किया ओरल कैंसर बीमारी का पता लगाने के लिए किस संस्था ने? तो right answer will be option C, IIT Kharagpur. ठीक है, आईआईटी खड़गपुर ने इसको विकसित किया, तो सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण के मुख्य मुख्य जो कार्यालय है वो कहाँ पर स्थित है? राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण जिसको नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल कहते हैं, जिसकी स्थापना हुई थी 2010 में। ठीक है, 2010 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका मुख्य कार्यालय न्यू दिल्ली में पड़ता है, तो राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। निम्नलिखित में जैविक उर्वरक कौन सा है? निम्नलिखित में जैविक उर्वरक कौन सा है?
तो जैविक उर्वरक के अंतर्गत राइबोजोबियम की भी जानते हैं, राइजोबियम और एजेक्टोबैक्टर। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट आंसर, एक और दो, यानी ए और बी दोनों सही है। नेक्स्ट वन की पर्यावरण संरक्षण आंदोलन में सहायक पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग के लेखक कौन है? एसआई मेंस में ये क्वेश्चन आपका आया हुआ था, साइलेंट स्प्रिंग। तो साइलेंट स्प्रिंग के लेखक कौन थे? रसेल कार्लसन, ठीक है, रसेल कार्लसन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन की बिहार के किस जिले में सोमेश्वर की पहाड़ी पड़ती है? तो सोमेश्वर की जो पहाड़ी है वो किस जिले में स्थित है, इसके बारे में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी आप फिलहाल में रट्टा मार करके बैठे हुए हैं सब कुछ। तो सोमेश्वर की पहाड़ी कहाँ पर पड़ता है? राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, पश्चिमी चंपारण। नेक्स्ट वन, किस केंद्र शासित प्रदेश ने रियासी जिले के जैरी गांव को, रियासी जिले के जैरी गांव को केंद्र शासित प्रदेश का पहला दूध गांव घोषित किया? दूध गांव घोषित हाल ही में किया गया, कौन है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि जम्मू कश्मीर का जो जैरी गांव है इसे घोषित किया गया दूध गांव, ऑप्शन डी होगा जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और बताना है कि कौन सा कथन सही है। तो चलिए बताइए, पहला और दूसरा पॉइंट्स को पढ़िए और गेस करिए राइट आंसर क्या होगा। तो पहला पॉइंट है कि सैंडल पीक, सैंडल पीक उत्तरी अंडमान, ध्यान दीजिएगा उत्तरी अंडमान, अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी होती है सैंडल पीक, और ये आपका उत्तरी अंडमान में पड़ता है, मुख्य चोटी है, बिल्कुल सही। और बैरन द्वीप अंडमान और निकोबार में भारत का एकमात्र जो कि सक्रिय ज्वालामुखी है, ये भी सही है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि दोनों के दोनों पॉइंट सही है, तो right answer C will be correct answer, ठीक है, सी यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट वन है कि मांडू महोत्सव का संबंध किस भारतीय राज्य से है? मांडू महोत्सव का संबंध किस भारतीय राज्य से है? मांडू महोत्सव करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे डी, मांडू महोत्सव मध्य प्रदेश में मनाया जाता है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। अगला सवाल, मलेरिया के उपचार में कुनैन का औषधि रूप में इस्तेमाल होता है, इस पौ, इस पौधे को किस हिस्से से प्राप्त किया जाता है? यानी जो कुनैन है इसको कहाँ से हम लोग प्राप्त करते हैं? तो ये छाल से प्राप्त होता है, ठीक है, छाल यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, छाल। नेक्स्ट वन की निम्नलिखित में से कौन एक वायु प्रदूषक से संबंधित नहीं है? वायु प्रदूषक से संबंधित नहीं है। तो देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें यूट्रोफिकेशन, यूट्रोफिकेशन वायु प्रदूषण संबंधित नहीं होता है। एक्चुअली यूट्रोफिकेशन एक प्रकार का हम कह सकते हैं कि किसी जलाशय में पोषक तत्वों में जो समृद्ध करना होता है, यानी कि किसी जलाशय में पोषक तत्वों में बहुत ज़्यादा वृद्धि हो जाती है, उसी को कहा जाता है यूट्रोफिकेशन, जिसको सुपोषण कहते हैं हिंदी में, सुपोषण, राइट। तो सुपोषण में एक्चुअली होता क्या है मैं आपको वो बता दूं कि सुपोषण में यानी कि किसी भी अगर जलाशय में सुपोषण हो जाता है, यूट्रोफिकेशन हो जाता है, तो इस प्रक्रिया में जलाशय में पौधों और शैवाल का विकास होने लगता है। आपने देखा होगा हरा हरा काइक जैसा दिखने लगता है, तो वो क्या होता है यूट्रोफिकेशन के कारण। और यूट्रोफिकेशन के कारण एक और चीज़ हो जाता है कि ऑक्सीजन की मात्रा जो होती है वो कम हो जाती है उसमें, तो ये चीज़ याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट वन है कि लाइकेन किसके विशेष संयोजक होते हैं? लाइकेन वायु प्रदूषक के रूप में इसको जाना जाता है, तो यहाँ पे संबंध हो जाएगा शैवाल और कवक। लाइकेन जो होता है शैवाल और कवक के संयोजन से बने होते हैं। डीपीटी का टीका निम्नलिखित में से किसके सुरक्षा हेतु दिया जाता है? डीपीटी का टीका तो डीपीटी का यहाँ पे ध्यान रखिएगा, डीपीटी का जो टीका होता है डिप्थीरिया, कुकुर खांसी और टिटनेस, ये तीनों के लिए दिया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक दो तीन बिल्कुल करेक्ट है। अगला सवाल कि किस राज्य सरकार ने यू, जो कि यूरोपीय शहरों की तर्ज पर सड़कों का सौंदर्यीकरण परियोजना शुरू की है? यूरोपीय शहरों के तर्ज पर सड़कों का सौंदर्यीकरण परियोजना शुरू की है जो कि दिल्ली सरकार ने, दिल्ली सरकार ऑप्शन सी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं कि आप लोगों ने वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe कर लिया होगा, नहीं किया तो यार कर लीजिए। पक्षियों के पंख क्या होते हैं? पक्षियों के पंख क्या होते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, रूपांतरित अग्र अंग होता है। रूपांतरित अग्र अंग होता है पक्षियों का पंख। अगला सवाल, समतल दर्पण की फोकस दूरी बताइए कितनी होती है? समतल दर्पण की फोकस दूरी कितनी होती है? ऑप्शन डी, ठीक है, यहाँ पे अनंत हो जाएगा। समतल दर्पण की फोकस दूरी अनंत। सही विकल्प चुनना है। अब यहाँ पे बताइए कि सही विकल्प कौन सा होगा। तो देखिए आइसोटॉप जो होता है इसमें क्या होता है कि परमाणुओं की संख्या समान होता है, यानी परमाणुओं के रूप में परिभाषित किया जिसमें परमाणु संख्या समान, समान परमाणु संख्या लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न होता है, तो ये तो बिल्कुल सही है। और अगर हम आइसोबार की बात करें तो इसमें परमाणु द्रव्यमान जो होता है वो समान होता है लेकिन परमाणु संख्या अलग होता है, यानी अलग अलग तत्वों के परमाणु पर अलग अलग परमाणु संख्या होते हैं, परमाणु संख्या भिन्न हो गया लेकिन जो द्रव्यमान संख्या वो आपका समान होता है। तो ये दोनों के दोनों कथन सही है, तो दोनों सही है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। अगला पॉइंट्स कि विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? विकास का सिद्धांत जो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो अगर आपने डी को टिक किया तो बिल्कुल सही आंसर होगा डार्विन, ठीक है, चार्ल्स डार्विन यहाँ पे करेक्ट है। देखिए आज के इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, तो हाल ही में किस देश ने एक रेलवे स्टेशन का नाम महात्मा गांधी के नाम पर रखा है? बताइए, करंट का क्वेश्चन है कि एक रेलवे स्टेशन का नाम महात्मा गांधी के नाम पर रखा, तो क्या होगा? ऑप्शन बी मॉरिशस, ठीक है, मॉरिशस यहाँ पे करेक्ट आंसर है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का ये 50 एमसीक्यू अच्छा लगा होगा। तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग बताइए कमेंट करके कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा और आपकी स्कोरिंग क्या रही, 50 क्वेश्चंस में से आपने कितना स्कोर किया। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। और ये पीडीएफ जो है मैं आपको टेलीग्राम पर डाल दूंगा, आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.